दोस्तो आपका स्वागत है अपना फिरस्त से आज हम आपको बतांगे कि और क्या प्रोसस साध्य साथ आप को यह भी बताएंगे कि आप objet करेंगी तो आप आपको डवल टाइम देना पड़ेगा उसका वेट करेंगे तो डवल वेट करेंगे आनि कि कोई भी अगर प्रोड़क्ट आप ऑनलाइन पर्चेस करते हैं तो आपको इंतिजार तो होता ही है और उसके लिए आप भी टाइम निकालते हैं कि पता नहीं किदने टाइम डिलिव करें बेल आइकन को और पिक करके रखेएगा जिसे कि हमारी आने वाली हर एक नई वीडियो के नोट्रिकेशन सबसे पहले आपको मिले बिल्कुल भी देन ना करते हैं यह दोस्तों स्टार्ट करते हैं दोस्तों हम आज को हैं अपने मोबाइल फोन के होम स्क्रिन पे सबसे पर अबेसी में अब्देट करेंगे आपने में अप्डेट करेंगे और लिष्टारुपन अप्डेट का हैगर अगर आपका ओर्जिनल है दो नहीं है तो यहाँ पर हम अबडेट कर देंगे तो एपडेट vendant का option बनके आ जाएगा तो जैसी डाउंडोड हो जाए डाउंडोड होने के बाद आपका ये open बनके आ जाएगा तो open पे click करेंगे उसके बाद दोस्तों जैसी open पे click करेंगे तो यहां पे लिख्या आगा फिर यहां पे हम अपने home page पे आ जाएंगे तो यहां पे आपको sign up कर लेना है अपने mobile number से तू sign up करने के लिए आपको क्या करना है Amazon Pay वाले option पे जाके यहां से आप आपना sign up कर लीजिएगा तो यह ज्यादा बेटर है तो अमेज़ान पे ओले option पे जैसे हम click करेंगे friends यहां पर आ जाएगा Amazon Pay UPI यहां पर login का अपना पर जैसे आप click करेंगे friends दोस्तो यहां पर आपको टीन आप्सें मिल जाएंगे तो दोस्तो यहां पर आपको सबसे पहले आपको login, new login का option मिल जाएगा दूसरा option मिल जाएगा already account वाला तो आपको already account वाले पर click करके अगर पहले से account आपका है तो आपको already account पर जाके login कर लीजिएगा अगर आपको first time कर रहे है तो new account sign up कर लीजिएगा new account sign up करने के लिए आप से आपका नाम, mobile number और password पूछेगा आप आपके mobile number पर OTP आएगा वो OTP डाल के आप login हो जाएगे friends अब दोस्तों जैसे हम अपने home page पे होंगे तो आप क्या करना है अगर आपको कोई भी product ऐसे देखना है तो आप स्क्रॉल करके देख सकते हैं तो ऐसे आपको बहुत मेनल लगेगी अगर आप कोई भी product आपको पसं ब्लैक परदा open होके आगया है तो अभी हम डेमो के लिए यही वाला select कर ले रहे हैं सबसे उपर अला और इस पर click करने के बाद friends यहाँ पर थोड़ा सा scroll करेंगे तो दोस्तों यहाँ लिखा है add to cart अगर आपको एक ही product मंगाना है एक बार में तो यहाँ पर buy now करके आप buy कर सकते हैं लेकिन नहीं दोस्तों हमको एक और green परदा भी मंगाना है तो इसके लिए multiple के लिए क्या करेंगे add to cart कर लेंगे यहाँ पर friends और भी कुछ external products दिखा रहा है जैसे कि यह सारी चाहिए हैं जो की परदे को manage करने के लिए हैं अगर आप यह मंगाना चाहते हैं friends तो इस इसको हम अभी और back जाएंगे और back जाने के बाद एक और ऐसी green परदा भी हम add to cart कर लेंगे तो total हमारा यहीं पर आ जाएगा product और उसके बाद यहाँ पर proceed to buy पर click करेंगे friends तो दोस्तों आब हम यहाँ पर एक green परदा और एक black परदा अपने पसंद का यहाँ पर choose कर लिए ह और उसके बाद add to cart में हम आ गये हैं तो दोस्तों यहाँ पर green परदा और black परदा हमारा selected है जो की हमारा green परदा है 499 रुपेगा और black परदा है 380 रुपेगा friends अब हमको इसको order करने के लिए क्या करना पड़ेगा proceed to buy पर click करना है और यहाँ पर दिखा रहा है कि two item को हम purchase क सकते हैं लेकिन और दूसरा एक option यह भी होता है कि अगर आप current time यहाँ पर होंगे वही address अगर आप देना चाहते है तो नीचे automatically current address आ चुका होगा जो कि उसके सिर्फ आपको टिक मार करना है तो अब हम यहाँ पर current address देने वाले हैं जो कि हम यह जो 100,2 लिखा है simple इसी पर हम method पूछ रहा कि आप payment करना चाते हैं तो किस माध्यम से करना चाते हैं तो यहाँ पर पहला option है Amazon Pay Balance और दूसरा credit और debit card और other UPI apps भी है Amazon Pay Later भी है available नहीं है यहाँ पर और नीचे case on delivery का भी option है लेकिन दोस्तों हमको यहाँ पर payment करना है तो payment करने के लिए हमको क्या करना है other UPI apps यानि कि हम अपना जो payment करेंगे यह हम UPI के माध्यम से करना है तो UPI वाले option पर click कर देंग जैसे UPI वाले option पर click करेंगे तो यहाँ पर UPI ID डालन और फिर उसी के सामने verify का option आजाएगा तो verify वाले option पर आपको click कर देना है जैसे verify वाले option पर click करेंगे तो अगर जो UPI आप डाले होंगे अगर बिल्कुल correct होगी आपको लगता है कि उस UPI से UPI बनी होगी तो नीचे लिख के आजाएगा pledge press continue to complete the purchase तो simple आपको यहाँ पर click कर चाया गया है कि अगर आप Amazon का prime ले रखे हैं तो आपा जो delivery होगा जो delivery का charges होगा वो बिल्कुल free होगा कोई भी charge नहीं लगेगा अगर आप बहुत जल्दी लेना चाहते हैं तो एक ही दिन में अगर आप product आपको receive करना है तो friends इसका delivery चार्ट लगेगा 500 रुपे अगर आप पर click करके कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर हमको कोई भी option चूज नहीं करना तो no thanks अब आप click करेंगे तो सिर्फ 40 रुपे का ही यहाँ पर हमारा charge लगेगा तो simple यहाँ पर friends नो thanks पर click कर देते हैं जैसे no thanks पर friends यहाँ पर click करेंगे तो यहाँ पर सारी details आ जाएंगी यहाँ पर प्रेस कर देंगे friends यहाँ पर एक वारन लिखे है not please do not press back button or close the screen unit the payment is complete यानि कि जब तक आपका कोई भी payment यह successfully done नहीं हो जाता है तब तक आपको इस page को back नहीं करना है तो यह जरूर ध्यान दीजीगा जब आप payment online करें तो आपको back नहीं करना है किसी भी condition में फिर दोस्तों के अंदर या पिर आप जाईए तो वहाँ पर आपको notification मिल जागा या फिर सबसे उपर आपको मिल जागा notification वहाँ पर क्लिक करके payment करिए तो यहाँ पर हम नीचे थोड़ा सा scroll करेंगे उपर से टाक्स बार तो यहाँ पर हमारा यह request आ चुका है क्योंकि हमने जो UPI दी थी व अगर पेमेंट करना चाहते हैं तो पेपर क्लिक करना है अगर आपको लगता है कि नहीं हमने हमारा यह पेमेंट रही है तो आप डिकलाइन कर सकते हैं तो यहां पर पेपर क्लिक करेंगे तो आपसे UPI PIN पूछेगा UPI PIN डाल देंगे तो आपके accounts जो आपका पैसा होगा व और यह पेमेंट successfully done हो जाएगा तो यहां पर पे और डिकलाइन का option खतम हो जाएगा फिर वह नहीं रहेगा तो आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहां पर आपकी डिटेल्स हो जाएंगी जो भी आपने और किया है वह यहां पर टोटल सो करेगा तो दोस्तों यह अलग-अल होगा जो कि order today हो चुका है और option है कि यहां पर यह ट्रेक कर सकते हैं कि कब आपका ship हो चुका है तब आपका delivery के लिए हो चुका है जब कब आपका यहां पर पहुंचेगा तो दोस्तों अगर आप current time आप इसका status चेक करेंगे तो इसी type का दिखेगा अगर आप एक दिन product या single product अगर आपको purchase करना है हमें जोंसे तो आपको यही process को follow करना पड़ेगा और बहुत ही आसान तरीके से आप अपने product को purchase कर सकती है जो कि हमारे यह order complete हो चुका है सिर्फ आने की दे रही है बस क्योंकि यह process है आप डिलीवीवा जो होगा तो हमारा product आके हमको दे देग तो दोस्तों यह जानकारी आपको कैसे लगे आप comment करके जरूर बताएगा वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो एक लाइक जरूर करेगा अगर चैनल पर पहली बार विजिट करें और अभी तब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें बे दोस्तों वो वीडियो यहां पर चल रही होगी इस पर आप क्लिक करके यह information ले सकते हैं दोस्तों फिर मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक क्लिए बाइबाय जैहीं टेक केर